दोस्तों, आज हम लाए हैं ऐसी पराठे की रेसिपी। शायद आपने स्टफिंग इस तरह से पराठे की कभी नहीं करी होगी, कभी नहीं बनाई होगी। बहुत टेस्टी पराठा बनेगा और स्टफिंग इसकी बिल्कुल खास तरीके से करने वाले हैं, बहुत आसान तरीके से बनेगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, छोटा सा वीडियो बनाया है। इस टेस्टी से पराठे की रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। टिफ़िन में रख के ले जाइए, आप डिनर में बनाइए, लंच में बनाइए, कभी भी ये पराठा अच्छा लगेगा। यदि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आती है दोस्तों तो पहले उसको ट्राई करिए, रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए, अपनों के साथ शेयर करिए और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, जिससे जब भी नई रेसिपीज अपलोड करूं मैं अपने चैनल पर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़। पराठे को लगाने के लिए सबसे पहले मैंने दो बड़े कटोरी गेहूं का आटा लिया है, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा मेल्ट करके पिघला कर इसमें डाल रही हूँ मैं देसी घी। लेकिन पहले आटे और नमक को अच्छी तरह मिलाएंगे। अब एक चम्मच मैंने देसी घी डाला है। अब देसी घी के साथ भी इस आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब बारी आती है उबले हुए आलू। ये दो उबले आलू लिए हैं जिन्हें मैंने उबाल कर ठंडा कर लिया था। दोस्तों, वीडियो शाम को बनानी थी तो आलू मैंने सुबह से ही उबाल कर रख लिया था। ठंडा आलू मिक्स करना है, गर्म आलू मिक्स करेंगे तो वो पानी छोड़ देगा, हमारा आटा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करके अगर आप कोई भी रेसिपी बनाते हैं, कभी भी रेसिपी आपकी ख़राब नहीं होगी। और मैं इतना डिटेलिंग में वीडियो बनाती हूँ, उसके बाद भी अगर कुछ भी नहीं समझ में आए आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इस आटे को हम लगाएंगे। पहले आलू के साथ मैंने आटे को मिक्स कर लिया है और पानी थोड़ा ही थोड़ा डालना है हाथ में ले लेके, क्योंकि आलू पड़ा हुआ है और एकदम ज़्यादा पानी डाल देंगे तो कहीं हमारा आटा गीला ना हो जाए, क्योंकि हमें 10 मिनट इस आटे को रेस्ट भी कराना है। तो बस हाथ में लेते जाइए पानी और आटे को लगाते जाइए। दोस्तों, वीडियो में शायद आपको बड़ा लगता हो कि लेंदी वीडियो बन रहा है, बहुत बड़ी रेसिपी, ऐसा कुछ नहीं होता है। जब आप घर में बनाएंगे तो आप फटाफट इस काम को कर लेंगे। तो देखिए, सॉफ्ट आटा मैंने बिल्कुल रोज की रोटी पराठे की तरह लगाया है और 10 मिनट के लिए इसको कवर कर दीजिए। 10 मिनट के बाद कवर को हटाइए और आटे को थोड़ा सा चिकना करेंगे। तो देखिए, आलू मिला हुआ है तो हाथ पर आटा चिपक रहा है, तो उससे बचने के लिए हाथ पे थोड़ा सा ऑयल या देसी घी लगा लीजिए और अब आटे को दोबारा से चिकना करिए। तो आप देखिए कितने आराम से ये आटा चिकना हो रहा है हमारा, हाथ पे बिल्कुल नहीं लगा है। और अब हम इसकी बनाएंगे लोइयां। तो देखिए 7 लोई मेरी बनी है, इतनी बड़ी बड़ी। जितना रोटी पराठा हम लोग रोज बनाते हैं उससे दुगना ये एक लोई बनी है, क्योंकि स्टफिंग वाला पराठा है तो थोड़ा मोटा थोड़ा बढ़िया बड़ा बनेगा। तो लोइयों को मैंने एक बार बना लिया है और अब एक लोई को मैं ले रही हूँ सूखे आटे में इसको लपेट लिया है और एक आप बड़ी सी रोटी बेलेंगे। आप देख सकते हैं, बड़ा सा मैं बेल रही हूँ, रोज के रोटी पराठे से बड़ा और इसकी थिकनेस मोटाई भी आप देख लीजिए। अब इस पे लगाएँगे हम देसी घी। दोस्तों, ऑयल लगाना चाहें तो आप ऑयल से सेक सकते हैं, ऑयल लगा सकते हैं, लेकिन मैं देसी घी लगा रही हूँ। थोड़ा सा सूखा आटा इस पे छिड़क दिया है और अब जिस तरह से मैं पंखे की तरह इसको फोल्ड कर रही हूँ, बिल्कुल आप भी ऐसे ही फोल्ड करिएगा। मोड़ते जाइए, लपेटते जाइए, मोड़ते जाइए, लपेटते जाइए। बहुत टेस्टी पराठा बनेगा और स्टफिंग तो इतनी शानदार, इतनी बढ़िया बनाऊँगी। किस चीज़ से बनाऊँगी वो तो अभी आप आगे देखेंगे। और आप खींचते हुए इस लोई को जैसे लच्छे पराठे में करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही आखिरी वाला हिस्सा इसको खींचिए और इसको चिपका दीजिए। तो इस तरह से हमारी लोई बनकर तैयार है। तो सातों लोई मैंने बना ली है। अब इसमें से एक लोई का हमें अभी पराठा बेलना है तो एक लोई मैं निकाल लेती हूँ और बाकी लोइयों को एक सूखे पतले कपड़े से कवर कर देंगे, जिससे हमारा आटा सूखे नहीं। अब बनाते हैं स्टफिंग। एक बोल लिया है और ये है दो पाँच पाँच रुपए वाले अंकल चिप्स के पैकेट। इसकी जगह आप मूंग के, उड़द के पापड़ भी ले सकते हैं, उसको बस तवे पर या गैस पर सेक लीजिए। चिप्स को मैंने तोड़ लिया है। दोस्तों, चिप्स आज इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि पापड़ है नहीं मेरे पास। वैसे ज़्यादातर जब भी मैं ये पराठा बनाती हूँ तो पापड़ के साथ बनाती हूँ। बिल्कुल बारीक चॉपर में मैंने प्याज को चॉप करा है। इस प्याज को डाल देते हैं। तो एक बड़ा प्याज मैंने लिया है। हरी मिर्च स्वाद के अनुसार डालेंगे। थोड़ी सा हल्दी पाउडर, इसी के साथ जाएगा इसमें नमक, आधी छोटी चम्मच। चिप्स में भी नमक होता है, आप देख कर डालिए। लाल मिर्च पाउडर और आप श्रद्धा अनुसार जितना मर्ज़ी हो हरा धनिया डालिए। हाथ से नहीं, चम्मच से सारी स्टफिंग को मिलाएँगे। और उसके बाद हम इस चम्मच को हटाकर स्टफिंग को इस तरह हाथ से भी बोल को घुमा घुमा कर हिला लेंगे। तो लीजिए, हो गई ना स्टफिंग मज़ेदार, टेस्टी वाली तैयार। अब आटे की तरफ़ चलते हैं। तो फिर से मैंने कवर हटाया है और एक लोई निकाल लेंगे। अब लोई बाकी हम ढक देंगे और फिर से इसको हम बेलेंगे। उसके पहले हम थोड़ा सा इस तरह हाथ से फ्लैट करके दो तीन चम्मच जितनी स्टफिंग जो हमने बनाई है टेस्टी वाली ना, इस पे लगाएँगे, दबा देंगे। थोड़ा सा इस पे हम डालेंगे सूखा आटा। अब आप चाहिए तो अब इसे हाथों से ही फैला लीजिए और नहीं फैला पा रहे हैं तो आप बेलन को घी से ग्रीस करिए और बेलन से बेल लीजिए। ये बेलन पे बहुत नाम मात्र का चिपकेगा और आराम से ये बिल जाएगा पराठा। कोई पन्नी लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई दोबारा सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो पराठा हमारा बिल कर अभी तैयार है और बेलन भी अभी देखिए हमारा बिल्कुल साफ़ है। दूसरा पराठा भी मैं बेल लेती हूँ। तो दो पराठे बेल लेते हैं दोस्तों, बाकी लोइयाँ रख देते हैं, जब जिसको खाना होगा तब बना के सेक के खिला दूँगी। तो ये दो पराठे मेरे बेलकर तैयार हैं। चार पराठे मैं अभी बनाऊँगी और बाकी लोइयाँ मैं रख देती हूँ। अब गैस की तरफ़ तवे को भी घी से, ऑयल से ग्रीस करिए और आप रख दीजिए इस पे ये शानदार पराठा। स्टफिंग वाला भाग ऊपर रखना है और प्लेन वाला भाग नीचे रखना है। ज़्यादातर हम लोग क्या करते हैं कि पराठा सेकते हैं तो एक बार पलटते हैं, फिर हम घी लगाते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं करना, हम ऊपर ही हम पहले घी लगा देंगे चम्मच से, ब्रश से। अब इसको पलट दीजिए और दोनों तरफ़ से घी, ऑयल, जिस मर्जी में आपको पराठा सेकना हो आप सेकिए। देखिए लच्छे पराठे की तरह हमने इसकी लोइयाँ बनाई थी तो ये कितने अच्छे से इसकी परतें भी खुल रही हैं। बहुत टेस्टी पराठा है दोस्तों, एक बार बना लीजिएगा। अब तो जाड़े आ रहे हैं, आप इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, बॉयल करके मटर भी स्टफिंग में ऐड कर सकते हैं, गाजर भी ऐड कर सकते हैं। तो स्टफिंग में आप जो चाहे ऐड करिए, लेकिन मेन स्टफिंग बनेगी या तो पापड़ से या फिर इस तरह से चिप्स से। तो पराठा हमारा घुमा घुमा कर बात करते करते ही देखिए सिक चुका है। निकाल लेती हूँ इसको एक प्लेट में। कितना शानदार लग रहा है ना, एक बार बना लीजिएगा, कसम से बता रही हूँ, आप बार बार इस पराठे को बनाएँगे। तो चलिए एक पराठा मैं और सेकती हूँ। इसको भी सेम प्रोसेस से अल्टेंगे पलटेंगे, घी लगाएँगे या ऑयल लगाएँगे। तो ये दूसरा पराठा भी हमारा सिककर तैयार है। आप करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो सारे पराठे आ रहे हैं हमारे प्लेट में। आप इस पराठे को दही के साथ खाइए, चाय के साथ खाइए या फिर अचार के साथ खाइए। सब्जी की कोई ज़रूरत नहीं है इस पराठे के साथ, ये अपने आप में ही इतना टेस्टी लगता है। और मैं तो ना दही लेती हूँ ना अचार, चाय बनाती हूँ और इस पराठे को एंजॉय करती हूँ। बिल्कुल सॉफ्ट पराठा, लच्छे खुल रहे हैं, आप देख सकते हैं। और चूंकि हमने घी डाल दिया था, मोयन डाल दिया था, तो ये बहुत खस्ता पराठे बनकर तैयार हुए। एक बार जरूर से ट्राई करिएगा, कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिएगा। मैं फिर से मिलूंगी एक बहुत ही शानदार, टेस्टी, आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, लाइक कर दीजिएगा।